हेलो फ्रेंड्स, मैं Sharmila Malik, welcome to my channel Delhi Nature Lover. कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हम आए हुए हैं गांव में। तो गांव में मैंने यहाँ अपने, ए, मेरे हस्बैंड के दोस्त हैं, उनका गार्डन देखा और उन्होंने अपनी इस जगह का बहुत ही अच्छा यूज किया हुआ था। जैसे कि आप जानते हैं गांव में बड़े-बड़े घेर होते हैं, बड़े-बड़े घर होते हैं और आजकल गांव में सारी सुविधाएं हैं, ऐसा कुछ नहीं कि वहाँ पे नहीं है। पेड़ पौधे, पानी, हर चीज़ वहाँ मिलती है और एनवायरनमेंट तो पहले से ही वहाँ भगवान का दिया हुआ था, तो नेचर्स तो को तो ग्रो करने में वो पहले से ही एक्सपर्ट थे। लेकिन उन्होंने अपने घेरों को भी इस तरीके से इतना सुंदर बना दिया कि मैं आपको बता नहीं सकती। आप देख सकते हो कि कितना सुंदर इन्होंने व्यू बना दिया, देखने में एकदम फार्म हाउस फील दे रहा है ये। और इन्होंने अपने इस गार्डन में ऐसा कोई भी फूल, फल या सब्जी नहीं थी जो इन्होंने ना लगाई हुई हो। इन्होंने अपने गार्डन को दो भागों में सेपरेट किया हुआ था। एक ऑर्गेनिक वेजिटेबल उगाते हैं ये, और इधर इन्होंने अपने सारे जितने भी फूल हैं, गुलाब की इतनी सारी वैरायटी थी, चंपा हो, चांदनी हो, गुड़हल की बहुत सारी वैरायटी थी, तो ढेर सारे फूल इन्होंने लगाए हुए थे। और ये देखिए आप, कद्दू की बेल इन्होंने जगह जगह लगाई हुई थी और इस पे छोटे छोटे कद्दू आते हैं। और ये कद्दू की बेल भी इतनी सुंदर लग रही थी फैली हुई कि मैं आपको बता नहीं सकती। पूरे गार्डन के बीच के एरिया में इन्होंने अपनी ग्रीन घास लगाई हुई थी जो कि देखने में, और आप देख सकते हो वॉक के लिए इन्होंने रैंप भी बनाया हुआ है अपने गार्डन में। तो ये मुझे एक बहुत ही अच्छी बात लगी, क्योंकि गांव में भी आजकल औरतें बाहर नहीं जाना चाहती, तो वो अपने घर में ही ऐसे टहल सकती हैं, बच्चे खेल सकते हैं। यहाँ इनका ये ब्लैक अमरूद का पेड़ था, जो कि मैंने तो ऐसा अमरूद पहली बार ही देखा है। तो मुझे इनका जो गार्डन था ना, मैं तो सचमुच देखती रह गई कि पहले के गांव कैसे होते थे और आज के गांव कितने अलग हैं। बहुत सारे फ्रूट के पेड़ इनके गार्डन में थे। यहाँ पे ये अनार का पेड़ है, अनार, आम, चीकू, अमरूद इन्होंने ढेर सारी मात्रा में लगाया हुआ था और बेर के पेड़ भी थे इनके यहाँ। तो मेरे को तो सचमुच <laughs> मैं बता नहीं पा रही हूँ, आप देख सकते हो कैसे कितना सुंदर बाहर इनके यहाँ ना रोड पे लगे हुए हैं ये नीम और, अ, शीशम के पेड़, जो कि गांव में अक्सर लगे होते हैं। यहाँ पे इनका ये वेजिटेबल गार्डन है, जो कि बहुत प्याज लगी हुई है। पहले इन्होंने सर्दियों में हरी प्याज लगाई, खाई, और अब ये हार्वेस्टिंग करेंगे सूखी प्याज का। आप इस वेजिटेबल गार्डन में देख पा रहे होंगे शायद, क्योंकि धूप होती तो मैं आगे नहीं बढ़ी। तो यहाँ पे इन्होंने हरी मिर्च, शिमला मिर्च, भिंडी, अरवी, बहुत कुछ लगाया हुआ है। तोरी, लौकी, इन्होंने हमें भी कुछ सब्जियां दी जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और ऑर्गेनिक सब्जी मैंने सच में आते ही लौकी को बनाया और मैंने बहुत दिनों बाद वो ओरिजिनल लौकी फील की। जो ऑर्गेनिक लौकी होती है ना, जब आप उसे बनाओगे तो वो एक दो सीटी में ही बन जाती है। यहाँ इनका एक अमरूद का पेड़ था जिसकी रील में डाल चुकी, और इसे देख के तो मैं मंत्रमुग्ध हो गई थी क्योंकि इसमें हज़ारों की संख्या में अमरूद लगे हुए थे। और वाकई में कहते हैं ना, हमारे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, तो जो उपज है ना वो तो धरती में ही होती है। लेकिन गार्डनिंग में भी हम शहर में कोशिश कर रहे हैं करने की, क्योंकि हम नेचर से इतनी दूर हो चुके थे तो थोड़ी बहुत गार्डनिंग करके हम भी उसके करीब हैं। और मैं तो गांव में ही पली बड़ी हूँ, तो मेरे लिए तो ये चीज़ें इतने मायने रखती है। जब मैं कभी इस एनवायरनमेंट में जाती हूँ तो मुझे अपना बचपन याद आ जाता था कि पहले हम भी अपने घर में इसी तरीके से बेल लगाया करते थे। गांव में बिटोड़े होते हैं, वहीं पे इन बेल को लगा देते थे और घर की ही सारे कद्दू, लौकी, तोरी की सब्जी खाते थे। आस पड़ोस वाले भी तोड़ के ले जाते थे या दे देते थे। जो प्रथा पता नहीं आज तो गांव में होगी या नहीं, हमारे टाइम में तो ऐसा ही होता था। ये एप्पल बेर का पेड़ है इनका, आपने जो मोटे मोटे बेर देखे होंगे उसका पेड़ लगाया हुआ था। तो इन्होंने तो सब कुछ ही लगाया हुआ था। मेरे को तो इनका इतना अच्छा लगा कि बहुत धूप में भी मैंने ये क्लिप बनाई जैसी भी मुझसे बनी, और वो मैंने आपके साथ शेयर की। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये देखिए, मैं वहाँ से कुछ फ्री के प्लांट और कुछ वेजिटेबल लेके आई हूँ। तो आप भी इस तरीके से आप कहीं जा रहे हो ना और उनके पास एक्स्ट्रा प्लांट हो तो आप फ्री में ऐसे प्लांट ले आया कीजिए और अपने भी कुछ बचे हुए प्लांट लोगों को दे दिया कीजिए। तो ऐसे फ्री में भी हम गार्डन तैयार कर सकते हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें तो हमारी कलम से ही हो जाती हैं और कुछ छोटे-छोटे प्लांट उगाते हैं गांव में, तो अक्सर ऐसे पेड़ के नीचे पेड़ उगाते हैं, तो मैं भी उन्हें निकाल के ले आई और अब मैं इनको लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगा मेरा ये गांव का टूर? मुझे तो बहुत ही आनंद की प्राप्ति हुई गांव में जाके, और अब मैं इनको कर रही हूँ रिपोर्ट। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, और जो भी मैं क्लिप बना के लाई हूँ वो रील डाल के मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसी के साथ आज हम आपसे विदा लेते हैं, जल्दी फिर मिलेंगे। Happy gardening.